हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। तो ये जो आप डेट बढ़ गई है BPSC ने सड़सठवीं संयुक्त परीक्षा के लिए बढ़ाई आवेदन की तिथि, ये बढ़ गई थी पहले ही और छः सौ छब्बीस उन्नीस नवंबर तक है जो कि आप आवेदन कर सकते हैं। और जिन लोगों को लगता है कि आवेदन फॉर्म में गलतियाँ ऐसी हुई जो सुधार करना संभव नहीं है, तो इस बार आपको मौका है। क्या मौका है कि आप रजिस्ट्रेशन को कैंसिल करके फिर से दोबारा फॉर्म भर सकते हैं। तो आपको लॉस क्या होगा, छः सौ रुपया। तो जो भी आपको मान लीजिए कि आपको अभी फिर लगा कि नहीं ऑप्शनल है जो कि मैंने गलत ले लिया और संभव नहीं है, तो आप रजिस्ट्रेशन सीधे कैंसिल कर दें और फिर से आवेदन भरें। इस बार ये अलाउ किया गया है, मतलब ऐसा नहीं है कि आप अगर एक बार फॉर्म भर दिए हैं तो दोबारा नहीं भर सकते हैं, मतलब उसको कैंसिल करना पड़ेगा और आपको चाहे कोई भी पता गलत हो गया हो परमानेंट, जैसे अस्थायी पता गलत होने पर चलेगा, लेकिन परमानेंट पता जो एड्रेस है वो गलत होता है तो आपको रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर दे। सबसे बेस्ट है, किसी का नाम गलत हो गया किसी, तो बेस्ट यही रहेगा कि आप अगर एडिट नहीं कर पाए, फॉर्म भी भर दिए हैं तो आप फॉर्म भरने। बहुत सारे लोग हैं जो कि रजिस्ट्रेशन कर लिए हैं, पूरा फॉर्म नहीं भरे हैं, तो वहाँ पर एडिटिंग का जब तक एडिटिंग कर ले, अगर फिर भी फॉर्म भरा गया है तो फिर है जो कि कर ले। और सरकारी सेवा वाला तो मैंने पहले ही बताया था कि ये सिर्फ उम्र सीमा के लिए है, जिनकी उम्र सीमा पार कर चुके उनके लिए। बाकी सरकारी सेवक है जो कि जितनी बार आप जनरल भर सकते हो उतनी बार आप भर सकते हो, इसकी कोई लिमिटेशन BPSC में नहीं है। और ये तेईस जनवरी को इसकी परीक्षा है और उम्मीद है जो कि आप लोग परीक्षा की तैयारी कर रहे होंगे। अब है जो कि दूसरी खबर पर आते हैं। बैंक पीओ आवेदन का मौका दस तक। तो institute of banking personnel selection की ओर से निकाले गए प्रोफेशनल ऑफिसर मैनेजमेंट ट्रेनिंग के इकतालीस सौ पैंतीस पदों पर भर्ती के लिए आवेदन की प्रक्रिया जारी है। आवेदन की अंतिम तिथि दस नवंबर है और ग्यारह दिसंबर को प्रारंभिक परीक्षा आयोजन किया जाएगा। मुख्य परीक्षा जनवरी 2022 में कराई जाएगी और मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से जो कि ग्रेजुएशन तक डिग्री होना चाहिए और 20 से 30 साल के बीच होना चाहिए। एक अक्टूबर 2021 से गणना होगी। इसकी जो विषय क्या रहेगा, इंग्लिश क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड और रीजनिंग के प्रश्न होंगे। इंग्लिश में 30 नंबर के 30 प्रश्न होंगे जिन्हें 20 मिनट में करना है। उसी तरह कम कॉम्पिटिटिव एप्टीट्यूड के जो कि आपको 35 नंबर पैंतीस प्रश्न के रहेगा 20 मिनट में। रीजनिंग में भी 35 प्रश्न है, 20 मिनट में आपको करना पड़ेगा। मतलब जो लोग अभी फॉर्म नहीं भरे हैं वो फटाफट है जो कि फॉर्म भर ले। जनरल कैटेगरी के लिए 1600 सीटें हैं, ओबीसी के लिए 1102 सीटें हैं, एससी के लिए छः सौ उनासी, एसटी के लिए 350, ईडब्ल्यू के 404। तो जो लोग फॉर्म नहीं भरे हैं वो फॉर्म फटाफट भर लें।
फिर ये है जो कि आपको समाज कल्याण निदेशालय द्वारा जारी किया गया है और ये किसके लिए है? तो बिहार राज्य के सामान्य वर्ग के अस्थायी निवासी के अभ्यर्थियों को, जो अभी महिलाएँ जो यूपीएससी पास कर चुके हैं उनको एक लाख रुपये जो कि एक मुफ्त मिलेगा जो इस बार पास किए हैं। उसके लिए अर्हता क्या है? बिहार राज्य का स्थायी निवासी चाहिए, एस सी एस टी श्रेणी में नहीं होना चाहिए, संघ लोक सेवा आयोग में जो कि 2021 में उत्तीर्ण होना चाहिए और एक ही बार देय होगा। मतलब ये जो है किसी भी अभ्यर्थी को इस मतलब योजना का लाभ एक ही पूर्व से किसी भी ये जो है कि सरकारी सेवा में नहीं होना चाहिए, उनको या राज्य सरकार द्वारा बीच संबोधित या नियोजित अभ्यर्थी को लाभ नहीं मिला। मतलब आप अगर सर्विस में है, कॉन्टेक्ट पर है तो आपको नहीं मिलेगा, साफ है, ये उनके लिए नहीं है। तो जिन लोगों को इसका फायदा हो रहा वो फटाफट है जो कि भर रहे। शिक्षक नियुक्ति के मामले में निदेशक के आदेश के खिलाफ याचिका। तो राज्य के माध्यमिक शिक्षा निदेशक की ओर से जारी आदेश के खिलाफ झारखंड हाईकोर्ट में याचिका दाखिल की गई है। प्रार्थी एकजल भेगरा व लीलाल ले अनुसूचित एवं ब्रजभूषण कुमार दास एवं अल ले चालीस ले गैर शिक्षकों की नियुक्ति की याचिका को दाखिल किया है। इनकी याचिका की ओर से याचिका दाखिल करने वाले अधिवक्ता चंचल जैन ने बताया कि माध्यमिक शिक्षा निदेशक ने इक्कीस अक्टूबर 2021 को पत्र जारी किया, जिसमें राज्य के सभी जिला शिक्षा अधिकारियों को निर्देश दिया कि वे 2016 के विज्ञापन जो जारी किया गया था उसको जो कि विषय को चिन्हित करे। तो ये जो मामला है, ये याचिका में कहा गया है कि विभाग ने माननीय झारखंड हाईकोर्ट के इस फैसले को गलत तरीके से पढ़ा गया एवं समझा गया है, इसलिए माध्यमिक शिक्षा पत्र गलत है। उसके बाद आते हैं अगला, दो काउंसलिंग के बाद भी सरकारी औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों में रिक्त रह गई सीटें। तो ये आईटीआई झारखंड का है, उसमें जो कि सीटें जो कि अभी भी खाली रह गई है। 25 से 50 प्रतिशत तक है जो कि सीटें खाली, सभी आईटीआई में सीटें रह गई है खाली, चाहे आईटीआई रांची स्थित सामान्य में 340, कल्याण में 119, आईटीआई महिला में 125, मतलब लगभग सभी में कुछ न कुछ सीटें जो कि खाली रह गई। प्राचार्य के पद भी रिक्त है यहाँ पर। और इनका क्या कहना है कि औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान सभी सीटें नहीं भरती, अधिक से अधिक सीटों पर नामांकन हो, इसके लिए अब जिला स्तर पर भी दाखिला के निर्देश दिए गए। पंचायत स्तर पर बहाल किए गए श्रम मित्रों को भी लगाया ताकि वे अधिक से अधिक प्रचार प्रसार कर सकें। संस्थानों में कुछ कमियाँ हैं जिन्हें दूर करने का प्रयास किया जा रहा है। संशोधित उत्तर कुंजी जारी नहीं होने से तैयारी प्रभावित हुई है। तो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने कुछ दिनों पहले पीसीएस 2021 का अंतिम उत्तर कुंजी जो कि जारी कर दी, आपत्तियाँ मांगा था, लेकिन अभ्यर्थियों को अब तक है जो कि पीसीएस 2019-20 का है जो कि और पीसीएस 2020 का संशोधित कुंजी का अभी भी इंतजार है। इसी तरह समीक्षा अधिकारी का भी अंतिम उत्तर कुंजी जारी नहीं हुआ है। उन्होंने कितनी सवाल सही किए हैं, गलत किए अभी तक है जो कि पता नहीं है।
और अभ्यर्थियों को बदलाव की उम्मीद है कि अंक है जो कि अभी भी इसमें जो कि क्वेश्चन का आंसर चेंज होगा, तभी जो कि क्लियर होगा। प्रारंभिक परीक्षा के अंक पत्र है जो कि जारी करने की मांग किया गया है। अंक अंक भी है जो कि जारी करने का मांग किया है। और इस दिल्ली पुलिस और केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल पेपर टू परीक्षा में जो 2020 में है, ये एडमिट कार्ड है जो कि जारी किया गया है। अब आते हैं BSSC बहुत सारे लोग कभी कल है जो कि सेंटर का नाम और टाइमिंग दिया हुआ था BSSC का। और ये जो प्रक्रिया है आपको नौ तारीख को ख़त्म हो रही है। उसके बाद क्या होगा कि इनका Result दिया जाएगा। मतलब ये जो परीक्षा है, ये ख़त्म होने के बाद नौ से मतलब दस से लेकर, क्योंकि उधर है जो कि आपको नौ तारीख तक है, दस ग्यारह छठ है तो छुट्टी रहेगी। तो बारह तारीख जो है, बारह से लेकर आपको Result की तैयारी होगी B S S C inter level की, कि एक Result दिया जाए, शॉर्ट लिस्टेड किया जाए कि इतने लोग हैं जो कि काउंसलिंग में आए। अब अब सबसे बड़ा सवाल है कि बहुत सारे लोग ये चाहते होंगे कि ये जो है पता चल जाए कि नॉन टाइपिंग मिला है कि टाइपिंग मिला है, पोस्ट मिला है, तो ये भी है जो कि अभी क्लियर नहीं होगा। आपको एक न्यूनतम कट ऑफ माना जाएगा। बहुत सारे लोगों को मान लीजिए कि न्यूनतम कट ऑफ है जो लोएस्ट कट टाइपिंग का, मान लीजिए 95 गया या सीटें जो भी खाली रही, तो जो भी है वो सारे लोगों को काउंसलिंग बुलाया जाएगा। तो क्या पैंतालीस हज़ार या जो लोग परीक्षा दिए सारे नहीं, उसमें भी है जो कि आपको एक्स्ट्रा बुलाया जाएगा 1.1, जितनी सीटें हैं उसकी 1.10 गुना अगर करें तो लगभग है जो कि मान कर चला जाएगा तो पंद्रह हज़ार से लेकर बीस हज़ार के बीच में जो कि अभ्यर्थी काउंसलिंग में बुलाया जाएगा। और न्यूनतम कट, क्या कट ऑफ पता चल जाएगा? नहीं, कट ऑफ अभी नहीं पता चलेगा। अभी आपको एक शॉर्ट लिस्टेड Result दिया जाएगा कि आप आइए इस तारीख को काउंसलिंग कीजिए। पहले Result दिया जाएगा, उसके बाद काउंसलिंग की तिथि दी जाएगी कि आप काउंसलिंग आइए और तैयारी। क्या मेरिट लिस्ट भी जारी होगा? तो जिस तरह का ट्रेंड इधर रहा तो उम्मीद है कि आपको नहीं जारी किया जाएगा। जिस तरह सी जी एल टू में हुआ था कि आपको शॉर्ट लिस्टेड कर दिया गया कि आपका इतना ये है, आप जो कि आइए और काउंसलिंग कराइए। और काउंसलिंग में बताया कि दस प्रतिशत अधिक अभ्यर्थी बुलाया जाएगा तो वो आपको बुलाया जाएगा। उसके बाद आपका क्लियरेशन होगा कि आपको कौन सा पोस्ट है जो जब आपकी काउंसलिंग हो जाएगी तब आपको पता चलेगा कि ये पोस्ट है जो कि आएगा। तो कट ऑफ क्या नॉन टाइपिंग के लिए तो बताया कि 105 है जो कि में भी संभावना बनी हुई है, लेकिन 110 रहेगा तो आप ज़्यादा से 105 110 के बीच में आपको रह सकती है। तो क्या पंचानवे वालों को काउंसलिंग नहीं हो? पंचानवे वाले को भी होगी, अगर टाइपिंग में आपकी टाइपिंग की स्थिति क्या है, क्या क्राइटेरिया है, उसके अनुसार होगी। तो उम्मीद है कि आपको इस महीने के अंत में है जो कि शुरू हो सकती है। अगर बहुत लेट हुई तो फर्स्ट वीक है जो कि दिसंबर जा सकते हैं, लेकिन अब अच्छी खबर है कि आपको जल्द ही है जो कि आएगी। जहाँ तक वैकेंसियों का सवाल है कि बहुत सारी वैकेंसियाँ अटकी हुई है, तो ये वैकेंसी अभी उम्मीद है पंचायत चुनाव के बाद कुछ बाहर शुरू हो सकती है, क्योंकि पंचायत चुनाव में वैकेंसी अभी निकलेगी नहीं, चाहे आईटीआई इंस्ट्रक्टर हो या अन्य पद जो है। और BSSC C G L three का जहाँ तक सवाल है तो बहुत सारे लोग सोच रहे हैं कि बीपीएससी के साथ, तो इसमें दो कंडीशन है, या तो असिस्टेंट के साथ निकलेगा, असिस्टेंट में साथ में रहेगा बीपीएससी से नहीं, या बीपीएससी में जैसे सड़सठवीं में जा रही है तो अड़सठवीं में आएगी, तो इस तरह हो सकती है। तो देखना है कि आगे क्या निर्णय होता है। अभी तक तो वाले है जो कि BSSC के ही हाथ में है विज्ञापन, तो अभी तक गई नहीं है बीपीएससी, ना ही ऐसा कोई रूल आया है। तो इसी अपडेट के साथ धन्यवाद।